मुगल बादशाह shahjahan के चार बेटे थे, Dara Shikoh, Shah Shuja, Aurangzeb और Murad Baksh. इन पुत्रों के बीच उत्तराधिकार के मुद्दे और संघर्षों ने मुगल इतिहास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यहाँ shahjahan के पुत्रों के बीच सिंहासन के संघर्षों का अवलोकन है। Dara Shikoh. Dara Shikoh shahjahan का सबसे बड़ा पुत्र था और शुरू में उसे उत्तराधिकारी माना जाता था। वह सुशिक्षित थे, कला के संरक्षक थे और रहस्यवाद और धार्मिक समन्वयवाद में उनकी गहरी रुचि थी। Dara Shikoh के उदार धार्मिक विचारों और हिंदू दर्शन के साथ जुड़ाव ने साम्राज्य के भीतर रूढ़िवादी मुस्लिम गुटों के विरोध का नेतृत्व किया, जिसमें उनके अपने भाई aurangzeb भी शामिल थे। Aurangzeb. Aurangzeb shahjahan का तीसरा पुत्र था। वह अपने बड़े भाई Dara Shikoh की तुलना में अधिक रूढ़िवादी और सख्त मुसलमान थे। Aurangzeb ने सम्राट बनने की महत्वाकांक्षा रखी और Dara Shikoh की लोकप्रियता और धार्मिक झुकाव से खतरा महसूस किया। इससे एक कड़वी प्रतिद्वंद्विता और अंततः सिंहासन के लिए संघर्ष हुआ। Shah Shuja. Shah Shuja shahjahan का दूसरा पुत्र था। उन्होंने शुरू में Dara Shikoh के खिलाफ विद्रोह में aurangzeb का समर्थन किया था, लेकिन बाद में उनके खिलाफ हो गए। Shah Shuja ने खुद को बंगाल में सम्राट घोषित किया और सत्ता के लिए अराकान साम्राज्य और पुर्तगालियों सहित क्षेत्रीय शक्तियों का समर्थन मांगा। हालांकि उनके प्रयास असफल रहे और अंततः उन्हें aurangzeb की सेना ने हरा दिया। Murad Baksh. Murad Baksh shahjahan के सबसे छोटे पुत्र थे। सिंहासन के लिए होने वाले संघर्षों में उनकी अक्सर अनदेखी की जाती है, क्योंकि उन्होंने अपेक्षाकृत छोटी भूमिका निभाई थी। हालांकि उन्होंने उत्तराधिकार संघर्ष के दौरान Dara Shikoh के खिलाफ aurangzeb का साथ दिया। सामूगढ़ की लड़ाई 29 मई 1658 Dara Shikoh और aurangzeb की सेना के बीच आगरा के पास सामूगढ़ की लड़ाई हुई। shahjahan के सबसे बड़े बेटे Dara Shikoh को कई रईसों और सेनापतियों का समर्थन प्राप्त था। हालांकि aurangzeb अपनी सैन्य चालाकी और बड़प्पन से अधिक समर्थन के साथ विजयी हुआ। युद्ध युद्ध में एक प्रमुख मोड़ था और Dara Shikoh की हार ने उनकी स्थिति को काफी कमजोर कर दिया। धर्मत की लड़ाई 15 अप्रैल 1658 धर्मत की लड़ाई मध्य प्रदेश के उज्जैन के पास हुई थी। ये aurangzeb और shahjahan के दूसरे बेटे Shah Shuja की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। Shah Shuja ने खुद को बंगाल का सम्राट घोषित कर दिया था और अपने प्रभाव का विस्तार करने की मांग की थी। हालांकि aurangzeb की सेना ने अपने सक्षम सेनापतियों मीर जुमला और जसवंत सिंह की कमान में Shah Shuja की सेना को हरा दिया। इस जीत ने aurangzeb की स्थिति को और मजबूत कर दिया और सिंहासन के लिए उसके संभावित प्रतिद्वंद्वियों में से एक को हटा दिया। सिंहासन के लिए संघर्ष का समापन सामूगढ़ की लड़ाई और धर्मत की लड़ाई में हुआ। Dara Shikoh को हराकर aurangzeb विजयी हुआ और सिंहासन हासिल किया। Dara Shikoh को बाद में पकड़ लिया गया, मार डाला गया और उसके अवशेषों को दिल्ली में दफना दिया गया। Aurangzeb ने लगभग 50 वर्षों तक मुगल।